नमस्का दोस्तों मेरा नाम स्वरुप बेरेगी प्रोम होई ट्वेंगल नोदिया डिस्टिक तो दोस्तों आज मैं देखाने जा रहा हूं यह सैमसंग का 24 इंची टीवी है इसका पॉब्लम है स्टानबाई तो स्टानबाई रिलीज नहीं हुआ सरफ इंडिकेटर जल रहे है तो मैंने पहले से चेक किया देखिए इस बॉड में बहुत रेगुलेटर अब måste मिलगा एक रेगुलेटर और यहां इक रेगुलेटर यहां एक रेगुलेटर और यहांगरा विला सिसेएवगारी ओन Garg रेगुलोटर का क्योंकि यहाँ पे कोई लिखा नहीं है तो आप ध्यान से देखिए यह वीडियो तो आपका यह रेगुलोटर का बहुत ध्यान मिलेगा यह जो रेगुलोटर है यहां 13 वोल्ट इन होता है 5 वोल्ट आउट होता है 13 वोल्ट इन होता है 5 वोल्ट आउट होता है स्विस्जिंग होने का बाद इहां 30.3 वोल्ट होता है इहां 30.3 वोल्ट होता है इहां कि और फॉइंट शरी दोस्तों यहां 8.8 बोल्ट होता है यहां 23.3 बोल्ट होता है देखिए एह देखिए अन पॉइंट ऐट थीखे दोस्तों और यह जो आई-सी है यह आपका होता है आपका सब्सक्राइब तो ज्यादा वोल्टेस जो जो वोल्टेस इसमें लागेगा स्वाप वोल्टेस रेडी है लेकिन स्टान्बाइ रिलिस नहीं हुआ तो मैंने क्या किया तो मैंने इहां निकल के हिट सिंग निकल के हमारा पास यह पेस्ट है यह पेस्ट मैंने ज्यादा लगा के बोलो अच्छे मैंने हिट किया क्या होता है मान लिजे कि हमर आइसी है क्यूंकि मनली होम आइसी है यह हमें इक दियाट पॉइंट होता है तो ज्यादा चलने का बाद आइसी हीट होके वह नेगेटिफ सोड देता है तो इसलिए क्या आपको दूसरा बार हीट लगा के वह ग्राउंट आपको लागाना पड़ेगा तो दोस्तों मैंने हीट अच्छा करके दिया तो मेरा सेट चालू हो गया तो दोस आज तो वीडियो लाइक करना शेयर करना मैं कोशिश किया अच्छा वाला वीडियो वाना के पैनेल का वीडियो वाना के आम आपको दिखाएंगे कुछ दिन टाइम लगेगा पैनेल का फर्ट भी हम आपको देंगे लेकिन पहले सेनल सब्सक्राइब तो कीजिए आज यहा आमस्तु